Hello and welcome to Delhi Bytes Teaching Aptitude शिक्षण अभिरुचि के क्वेश्चन Practice Set 20 में आप सभी का स्वागत है। इससे पहले मैंने Teaching Aptitude के लेक्चर्स को कवर करवाया है और Question Practice Set को भी कवर करवाया है, जिसे देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पे Teaching Aptitude शिक्षण अभिरुचि नाम का प्लेलिस्ट बना होगा, जहाँ पे ये सारे ही लेक्चर्स आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे और इसी प्लेलिस्ट में आप लोगों को Question Practice Set भी मिल जाएगा। आप सभी इन वीडियो लेक्चर्स से एक एक करके पढ़ सकते हैं और फिर Question Practice Set को सॉल्व करके आंसर तक कैसे पहुंचते हैं इन बातों को सीख सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। इनमें से कौन सा ऐसा मेथड है जो बच्चों में इंटरेस्ट जनरेट करता है, रुचि पैदा करता है, किस चीज को लेकर के, स्पोर्ट्स और गेम्स को लेकर के। तो ऐसा क्या करेंगे हम कि बच्चों को स्पोर्ट्स में, गेम्स में रुचि आएगा? बच्चों को बड़े-बड़े लीग्स जो होते हैं मैचेस के वो दिखाएंगे, या फिर बच्चों को बहुत अच्छे-अच्छे न्यू स्पोर्ट्स गियर देंगे, या फिर बच्चों को ये बताएंगे कि एजुकेशन के साथ-साथ, स्टडीज के साथ-साथ स्पोर्ट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, गेम्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, या फिर आप बच्चों के साथ खुद प्लेग्राउंड में खेलेंगे। तो इनमें से कौन सा ऐसा मेथड है जो बच्चों को बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट पैदा करेगा स्पोर्ट्स में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बच्चों के साथ यदि शिक्षक खुद मैदान में खेलेंगे तो बच्चों को खुद ब खुद स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट आने लगेगा। नेक्स्ट, आज के दिनों में टीचर्स वैसे रिस्पेक्ट नहीं इंजॉय करते हैं जैसा वो पहले किया करते थे, यानी अर्लियर टाइम्स में जैसे रिस्पेक्ट उन्हें स्टूडेंट से मिलता था, सम्मान वो आज नहीं मिलता है। इसके पीछे रीजन क्या है? टीचर्स बहुत ज़्यादा ट्यूशंस पढ़ाने पे ध्यान दे रहे हैं। टीचर्स का कैरेक्टर जैसे पहला हुआ करता था आज वैसा नहीं है। टीचर्स अपने ड्यूटी को डेडिकेशन के साथ नहीं करते हैं, या ऊपर के सभी। तो देखिए, पहले के टीचर्स के जैसा सम्मान आज के शिक्षकों को नहीं मिलने का कारण ये सभी है कि टीचर्स ट्यूशन में इन्वॉल्व रहते हैं या अपने कार्य को डेडिकेशन से नहीं करते हैं। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा ऐसा प्रैक्टिकल मेथड है, यानी कि व्यवहारिक विधि है जिससे कि हम कठिन शब्दों को स्टूडेंट्स को याद करवा सकते हैं या समझा सकते हैं। बच्चों को जो वर्ड्स हैं, डिफिकल्ट वर्ड है, उससे मिलते जुलते से समान अर्थ वाले शब्द बता करके, यानी कि समानार्थक शब्द बता करके, या फिर उन्हें उस शब्द से उल्टा, जैसे कि अगर किसी बच्चे को लॉन्ग नहीं याद हो रहा है तो हम बताएंगे कि लॉन्ग का उल्टा शॉर्ट होता है, विलोम शब्द बता करके, या फिर बच्चों से हम कहेंगे कि इन वर्ड्स का जो डिफिकल्ट वर्ड्स है उनका यूज करो सेंटेंसेस में। तो कौन सा मेथड वर्क करेगा डिफिकल्ट वर्ड को इजी वे में स्टूडेंट्स को समझाने के लिए? तो इन तीनों ही चीजों को फॉलो करने से एक कठिन शब्द को आसानी से याद किया जा सकता है। Next, informal education of the child. Informal का मतलब क्या हुआ?
फॉर्मल का जस्ट अपोजिट, फॉर्मल यानी कि किसी स्कूल में प्रॉपर एक फिक्स टाइम पे नियम के साथ नहीं कार्य हो रहा हो तो उस तरह के एजुकेशन को इनफॉर्मल कहते हैं। जैसे कि अगर हम अपने पेरेंट्स के बीच बैठे और पेरेंट्स हमें कुछ ज्ञान दे, कुछ शिक्षण दे, तो वो शिक्षा क्या होगा, इनफॉर्मल होगा, क्योंकि हम लोग रोज नहीं बैठ रहे हैं। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल में यही डिफरेंस होता है। तो इनफॉर्मल एजुकेशन बच्चों के लिए कब शुरू होती है, तो वो इन्वायरमेंट के साथ ही स्टार्ट हो जाती है, यानी कि बच्चे अपने परिवेश में ही बहुत सी चीज़ों को सीखने लगते हैं, वो इनफॉर्मल एजुकेशन होता है। बाकी अगर हम लोग प्लान्ड मैनर में कोई एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो फॉर्मल हो जाएगा, किसी इंस्टीट्यूशन में एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो भी फॉर्मल हो जाएगा, और बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा रहे हैं एजुकेशन के लिए तो भी वो फॉर्मल हो जाएगा। नेक्स्ट, एक बच्चे में माल एडजस्टमेंट यानी कि कुव्यवस्था और फ्रस्ट्रेशन यानी कि निराशा डेवलप हो रही है कब? जब उस बच्चे को स्कूल नहीं भेजा जाता है या उसकी ज़रूरतों को नज़रअंदाज किया जाता है, या फिर बच्चों के पेरेंट्स उन्हें हद से ज़्यादा प्यार करते हैं, या फिर वो एग्जामिनेशन में पास नहीं हो पा रहे होते हैं। किस कारण से एक बच्चा बहुत ही ज़्यादा कुव्यवस्थित और निराशाजनक हो सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा? जब बच्चों की ज़रूरतों को हम इग्नोर करने लगेंगे, उनकी ज़रूरतों को नज़रअंदाज करने लगेंगे, तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन के शिकार हो जाते हैं। नेक्स्ट, एक टीचर होने के साथ आप क्या कंसीडर करेंगे कि ये सुपीरियर है, यानी कि एक शिक्षक के रूप में आप किसे श्रेष्ठ मानते हैं? आंतरिक प्रेरणा यानी कि प्रेरणा आपको मोटिवेशन अंदर से मिले, या फिर बाहरी प्रेरणा, या दोनों, या दोनों में से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रेरणा आपको सिर्फ बाहर से नहीं बल्कि अंदर से भी मिलनी चाहिए। और आपके अंदर भी यदि मोटिवेशन की कमी आ रही है तो आप अपने मोटिवेशन को बूस्ट कर सकते हैं W W W dot Delhi bytes dot in पे जाके, जहाँ पे C TET, B Ed, NET J R F से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर और सैम्पल पेपर अवेलेबल है, उसके मॉक को सॉल्व करके। नेक्स्ट, अगर एक स्टूडेंट को इंसल्ट किया जाए एक टीचर के द्वारा, यानी कि एक टीचर शिक्षक अपने छात्र को इंसल्ट करे बहुत सारे स्टूडेंट्स या फिर क्लास में जितने स्टूडेंट्स हैं उनके सामने, तो क्या संभावना है कि वो बच्चा क्या करेगा? वो बच्चा बहुत ही ज़्यादा गुस्सैल, लड़ाकू और अभिमानी हो जाएगा, एरोगेंस आ जाएगा उसके अंदर, या फिर बच्चा बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई में ध्यान देने लगेगा, या वो बच्चा पहले उस शिक्षक को जितना रिस्पेक्ट करता था उससे और ज़्यादा करेगा, या ऊपर में से किसी कोई भी एक घटना घट सकती है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, कि बच्चे जो है ना लड़ाकू हो जाएंगे और अभिमानी हो जाएंगे। इसीलिए एक शिक्षक को कभी भी अपने छात्र को या छात्रा को इंसल्ट नहीं करना चाहिए क्लास के सामने। Next, the study of child psychology.
यानी कि बाल मनोविज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शिक्षक को शिक्षा से संबंधित अनुशासन को समझने में ये मदद करता है बाल मनोविज्ञान। नेक्स्ट, अगर आप एक शिक्षक है और अपने कार्यों को बहुत ही अच्छे से डेडिकेशन के साथ कंप्लीट करते हैं तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, यानी कि आपको किस बात की आशा होती है, उम्मीद होती है? आप इस चीज के लिए प्राइज चाहते हैं, आप अपना नाम न्यूज़पेपर में सब छपवाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके ऑनर में, आपके सम्मान में कुछ शब्द कहे जाएं, या फिर आप चाहते हैं कि आपके पेमेंट को बढ़ाया जाए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपके सम्मान में कुछ बातें कही जाए, कुछ अच्छे शब्द कहे जाएं। नेक्स्ट, अगर आपके क्लासरूम में जब आप एक शिक्षक बन जाएंगे तो हो सकता है कि आपके क्लासरूम में उसी स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा पढ़ रहा हो और वो बहुत ही ज़्यादा इनडिसिप्लिन हो, अनुशासनहीन हो, तो आप क्या करेंगे? उस पे ध्यान नहीं देंगे। प्रधानाध्यापक के डांट से, प्रकोप से बचाने के लिए आप उसे डांटेंगे नहीं, वरना अगर आप डांटेंगे तो प्रधानाध्यापक यानी कि प्रिंसिपल को पता चल जाएगा कि उनका बेटा बदमाशी कर रहा है, इसलिए आप डांटेंगे ही नहीं। या फिर आप उस बच्चे के साथ भी समान व्यवहार करेंगे जैसा कि आप दूसरे बच्चों के साथ करते हैं, या फिर आप उसे बहुत ही ज़्यादा हार्श पनिशमेंट देंगे ताकि वो ये ना सोचे कि वो प्रिंसिपल का बेटा है तो आप उसे माफ करेंगे। तो इनमें से क्या हो जाएगा इसका आंसर? आप उस बच्चे के साथ ऐसा ही व्यवहार करेंगे जैसा आप दूसरे बच्चों के साथ व्यवहार करते हैं। नेक्स्ट, आप अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग कैसे देंगे कि वो लाइब्रेरी का इस्तेमाल किस तरीके से करें? उन्हें कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स के नाम बता के, उन्हें कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग और ब्यूटीफुल यानी कि बहुत ही रोचक और सुंदर किताबें दिखा करके और उन्हें पढ़ने का सलाह दे देंगे। आप उनके साथ लाइब्रेरी जाएंगे और उनके साथ बुक्स को पढ़ेंगे, या फिर आप उन्हें ऑर्डर दे देंगे कि लाइब्रेरी जाओ और बुक्स को पढ़ो। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यदि आप खुद स्वयं बच्चों के साथ लाइब्रेरी जाएंगे, कुछ किताबों को पढ़ेंगे तो बच्चों को भी इंटरेस्ट आएगा और बच्चों को जब इंटरेस्ट आएगा तो एक समय के बाद बच्चे खुद लाइब्रेरी जाने लगेंगे। तो इसलिए एक शिक्षक को हर जगह बढ़ चढ़ के बच्चों का साथ देना चाहिए ताकि वो किसी भी काम को रुचि के साथ करे। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा ऐसा बेस्ट मेथड है आपकी ओपिनियन में, आपके विचार में, जिससे कि बच्चे को, छोटे-छोटे बच्चे को किसी भी सब्जेक्ट को याद रखने में बहुत आसानी होगी? उन्हें बोले कि आप अपने दिल से याद करो चीज़ों को, या फिर चीज़ों को अच्छे से याद करना चाहिए, ध्यान से याद करना चाहिए, या फिर जो भी चीज़ें वो याद करते हैं समय समय पर उसे रिवाइज करना चाहिए, या फिर बहुत ही अच्छे से ब्रेन में भर लो चीज़ों को याद करके। तो कौन सा मेथड सही होगा एक बच्चे को यदि हम लोग कुछ रिमेम्बर याद करवाना चाहते हैं तो उन्हें जो भी याद करवाते हैं उसे बार बार रिपीट करवाना चाहिए समय समय पर, तो वो चीज़ें खुद बच्चों को याद हो जाती है। नेक्स्ट, एक शिक्षक होने के नाते क्या आप ये मानते हैं कि शिक्षक का कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, टीचर्स का कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए? नहीं, हाँ, नहीं, ये टीचर्स के डिग्निटी के खिलाफ है, यानी कि टीचर्स की गरिमा इससे हरास होगी, या फिर अगर टीचर्स के लिए कोड ऑफ कंडक्ट आ जाएगा तो टीचर्स के लिए सुसाइडल होगा, आत्मघाती होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यस, टीचर्स के लिए कोड ऑफ कंडक्ट होना ही चाहिए। नेक्स्ट, पेरेंट्स और टीचर की जो मीटिंग होती है वो कब होनी चाहिए? जब एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया हो उसके बाद, या फिर जब न्यू बच्चों का एडमिशन हुआ हो उसके बाद, या फिर समय समय पर होना चाहिए, या फिर किसी स्पेशल ओकेजन, कुछ एनुअल फंक्शन हो या फिर कोई भी ओकेजन हो तो उसी के साथ साथ करना चाहिए। कब होना चाहिए पेरेंट्स टीचर मीटिंग? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, parents teacher meeting समय समय पर होना चाहिए। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा बिहेवियर है एक शिक्षक का जो बच्चों को बहुत ही बुरी तरीके से अफेक्ट करेगा? एक टीचर का हमेशा क्लासरूम में लेट आना, एक टीचर का अपने स्टूडेंट्स को जानबूझकर कम मार्क्स देना, एक टीचर का अपने स्टूडेंट्स को छोटी-छोटी बातों पर डांटना, या फिर एक टीचर को अपने जो भी उनके फेवरेट स्टूडेंट है उन्हें फेवर करना, पार्शियलिटी दिखाना। तो इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो एक बच्चे को, स्टूडेंट को बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करेगा टीचर का बिहेवियर? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक शिक्षक को पार्शियल नहीं होना चाहिए, एक शिक्षक को सारे ही विद्यार्थी को एक समान देखना चाहिए। This was all for this video lecture. आप लोगों को Teaching Aptitude के लेक्चर्स यदि सीक्वेंस वाइज चाहिए तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पे Teaching Aptitude शिक्षण अभिरुचि नाम का प्लेलिस्ट बना होगा, जहाँ पे ये सारे ही लेक्चर सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे और इसी प्लेलिस्ट में आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों को आगे आने वाले वीडियो लेक्चर्स के अपडेट चाहिए तो Delhi Bytes को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। And also follow and connect with us for updates and queries on WhatsApp, Facebook, Telegram and Instagram. Links are available in the description box. Stay tuned, stay updated and don't forget to follow your dreams and do comment your views in the comment section. Thank you.